हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ की जो भू राजस्व संहिता है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। उसका जो भी MCQs है उसको हम सॉल्व करेंगे और कोशिश ये रहेगी कि इसमें जितने प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और छत्तीसगढ़ की जो PCSJ की परीक्षा है, अर्थात वहाँ की जो सिविल जज की परीक्षा है, उसमें जो प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं उनको शामिल करते हुए जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं हम उनको जो है आपको एक सीरीज के रूप में पूरे जो क्वेश्चन हैं उनको हम पूरी क्वेश्चन का एक श्रृंखला आपको प्रोवाइड कराएं, जिससे आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो यह जो वीडियो है यह सेकंड पार्ट है। इसके पहले के वीडियो में हमने 50 प्रश्नों को 50 MCQs को जो है सॉल्व किया है और वो जो MCQs हैं हमने उनकी प्रॉपर व्याख्या के साथ और संबंधित जो प्रोविज़न है, जो सेक्शन है, उनसे कोरिलेट करते हुए सभी प्रश्नों को हल किया है। और आगे के इस वीडियो में हम आगे के 50 प्रश्नों को हल करेंगे और यह इस प्रकार से यह इसका दूसरा भाग है। तो आप अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसको ज़रूर देखें और इसके बाद हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। और इसके अलावा दोस्तों, आप छत्तीसगढ़ की जो PCSJ की परीक्षा है उसके लिहाज से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं या जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट हैं वहाँ पे सिलेबस में, उनके वीडियो हमारे चैनल vidhikari पर जो है आपको मिल जाएंगे। आप वहाँ से उनको सॉल्व करके MCQs के रूप में जो प्रश्न हैं उनको सॉल्व करके आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस सेकेंड पार्ट में जो छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता है उसमें से किस प्रकार के जो प्रश्न है वो इम्पोर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिहाज से। तो इसमें है तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू राजस्व संहिता में अपील के जो प्रावधान है वह किस धारा के अंतर्गत दिए गए हैं। तो अपील का जो प्रावधान है वह धारा 44 के अंतर्गत दिया गया है और धारा 44 के अंतर्गत प्रथम अपील और द्वितीय अपील इन दोनों के बारे में प्रावधान किया गया है। और इसी में यह बताया गया है कि जो प्रथम अपील होगी किसके आदेश से, अर्थात किस अधिकारी के आदेश से उस किस अधिकारी के यहाँ जो है अपील हो सकेगी और दूसरी अपील किसके यहाँ हो सकेगी। तो आगे हम देखेंगे कि जो अपील का प्रावधान है वह किसके आदेश से कहाँ पर अपील हो सकता है। तो जैसे उपखंड अधिकारी का कोई आदेश है तो इसके खिलाफ जो अपील होगी वह कलेक्टर के पास होगी। उप सर्वेक्षण अधिकारी के आदेश से अपील जिला सर्वेक्षण अधिकारी के यहाँ होगी। कलेक्टर के आदेश से अगर कोई अपील है तो वह आयुक्त को अर्थात कमिश्नर को होगी और जिला सर्वेक्षण अधिकारी के आदेश के विरुद्ध जो अपील होगी वह आयुक्त भूलेख के पास होगी। इसके अलावा आयुक्त या आयुक्त भूलेख हैं, इनके जो आदेश हैं इनकी अपील जो है वह राजस्व मंडल को की जाएगी।
और ये जो है प्रथम अपील के कौन-कौन से न्यायालय हैं, अर्थात कौन-कौन से प्राधिकारी हैं जिनके समक्ष जो फर्स्ट अपील की जा सकेगी। तो उपखंड अधिकारी के समक्ष, उप सर्वेक्षण अधिकारी, कलेक्टर, जिला सर्वेक्षण अधिकारी, आयुक्त और आयुक्त भू अभिलेख और राजस्व मंडल। तो यहाँ पर जो अपील का सर्वोच्च न्यायालय है, अर्थात जो सर्वोच्च संस्था है उस राज्य की जिसके समक्ष अपील की जाएगी, तो वह राजस्व मंडल अर्थात रेवेन्यू बोर्ड है, इसके समक्ष ही जो है अपील की जा सकेगी। और इसके आदेश के विरुद्ध अर्थात राजस्व मंडल के आदेश के विरुद्ध जो है किसी भी प्राधिकारी के यहाँ अपील नहीं हो सकेगी। अब द्वितीय अपील के बारे में देखते हैं। तो द्वितीय अपील के बारे में जो प्रावधान है धारा 44 के खंड 3 के अंतर्गत दिया गया है। तो धारा 44 के खंड 3 के अंतर्गत द्वितीय अपील जो है किस आधार पर होगी, तो यहाँ पर वो आधार भी बताया गया है और वह प्राधिकारियों के नाम बताए गए हैं जिनके समक्ष द्वितीय अपील की जा सकेगी। तो यह आयुक्त के समक्ष और रेवेन्यू बोर्ड अर्थात राजस्व मंडल के समक्ष, इन दो प्राधिकारियों के समक्ष ही जो है द्वितीय अपील की जा सकेगी। नेक्स्ट है द्वितीय अपील न्यायालय नहीं है। तो द्वितीय अपील न्यायालय कौन कौन सा है, तो जैसा कि हमने देखा है कि द्वितीय अपील न्यायालय कौन होगा, तो आयुक्त है और राजस्व बोर्ड है, इन दोनों ही प्राधिकारियों के समक्ष ही द्वितीय अपील की जा सकेगी। अर्थात यहाँ पर जो कलेक्टर हैं वह सेकंड अपील का न्यायालय नहीं है। जो उपखंड अधिकारी हैं, उप सर्वेक्षण अधिकारी है, कलेक्टर हैं, जिला सर्वेक्षण अधिकारी हैं, इनके द्वारा जो प्रथम अपील में पारित कोई आदेश है तो उसके विरुद्ध जो होती है द्वितीय अपील वह आयुक्त के पास होगी। और आयुक्त अर्थात कमिश्नर या आयुक्त भू अभिलेख के द्वारा अगर कोई आदेश पारित की जाती है, पारित किया जाता है तो उसकी अपील राजस्व मंडल को होगी। तो यहाँ पर कई बार अधिकारियों के नाम पूछ लिए गए हैं कि अगर कोई आदेश है वह कलेक्टर के द्वारा जारी किया गया है तो उसकी जो अपील होगी वह किस अधिकारी के समक्ष होगी, या अगर किसी कमिश्नर के द्वारा कोई आदेश पारित किया जाता है तो उसकी अपील किस प्राधिकारी के समक्ष होगी। तो इस बात को भी ध्यान में रखना बेहद आवश्यक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से द्वितीय अपील के आधार हैं। तो द्वितीय अपील के आधार जैसा कि हमने देखा कि धारा 44 के खंड 3 के अंतर्गत बताया गया है। तो इसमें पहला क्या है कि यदि आदेश विधि का प्रभाव रखने वाली प्रथा के प्रतिकूल है तो वहां पर भी जो है द्वितीय अपील की जा सकती है, अर्थात उस आधार पर द्वितीय अपील की जा सकती है। दूसरा है कि यदि किसी आदेश के द्वारा विधि या विधि का प्रभाव रखने वाली प्रथा संबंधी किसी सारवान विवादक का अवधारण नहीं हो सका है तो उसकी भी जो अपील है वह सेकंड अपील की जा सकेगी। तीसरा है कि प्रक्रिया में सारवान त्रुटि के कारण गुणागुण के आधार पर मामले के विनिश्चय में गलती या त्रुटि हुई है और मूल आदेश को परिवर्तित या उलट दिया गया है, तो इन सभी मामलों में जो है वहां पर सेकंड अपील की जा सकेगी।
नेक्स्ट है, संहिता की किस धारा के अंतर्गत अपील प्राधिकारी की शक्तियां के बारे में प्रावधान किया गया है? तो अपील प्राधिकारी की जो शक्तियां हैं यह जो है धारा उनचास के अंतर्गत बताया गया है, अर्थात इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा उनचास के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है, धारा उनचास खंड तीन के अंतर्गत अपील प्राधिकारी अतिरिक्त साक्ष्य ले सकता है। तो धारा उनचास खंड तीन के अंतर्गत कोई जो अतिरिक्त साक्ष्य लिया जा सकता है तो वह किस बात के लिए अतिरिक्त साक्ष्य लिया जाएगा? तो वह जब प्रकरण के निपटारे के लिए जब कोई आवश्यक हो तभी जो है वहाँ पर अपील प्राधिकारी के द्वारा अतिरिक्त साक्ष्य लिया जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्न आदेश की अपील नहीं होगी। तो किन आदेशों की अपील नहीं होगी? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह जो है धारा छियालीस के अंतर्गत दिया गया है और इसमें यह बताया गया है कि वह कौन से आदेश हैं जिनके विरुद्ध कोई अपील नहीं होगी। तो जो आदेश हैं वह अंतरिम स्वरूप के हैं, उनके विरुद्ध कोई अपील नहीं होगी। अगर स्टे के लिए आवेदन को मंजूर किया गया है या नामंजूर कर दिया गया है तो उसकी भी अपील नहीं होगी। और पुनर्विलोकन के आवेदन को अगर नामंजूर कर दिया जाता है तो उस नामंजूरन के आदेश के विरुद्ध भी कोई अपील नहीं होती है। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा छियालीस के अंतर्गत दिया गया है और इसी में ये बताए गए हैं, चार पांच आधार बताए गए हैं कि किन आधारों पर जो है कोई अपील नहीं होगी अगर उस उस आधार पर कोई आदेश पारित किया जाता है तो। नेक्स्ट है, अपील की परिसीमा के संबंध में कौन सही सुमेलित युग्म है? तो अपील की परिसीमा क्या होगी, अर्थात आदेश के कितने दिन के भीतर अपील का किया जाना आवश्यक है, इसे परिसीमा कहते हैं। इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा सैंतालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो कलेक्टर को या उप कलेक्टर अर्थात उपखंड अधिकारी को अगर इनके समक्ष कोई अपील की जानी है तो वहां पर आदेश की तारीख से 45 दिन के अंदर उनको अपील कर दी जानी चाहिए। और दूसरे विकल्प है कि आयुक्त को अर्थात कमिश्नर को जो अपील होगी वह आदेश की तारीख से 60 दिन के अंदर की जानी चाहिए। उसके अलावा जो राजस्व बोर्ड है उसके समक्ष अगर कोई अपील की जानी है तो आदेश की तारीख से 90 दिन के भीतर वहां पर अपील की जानी है। तो यहाँ पर इस प्रकार से ये सभी जो है वह विकल्प ये सुमेलित हैं। नेक्स्ट है, सही सुमेलित युग्म है। तो अपील के बारे में जो प्रावधान है यह धारा चौवालीस के अंतर्गत दिया गया है, तो यह सुमेलित है। दूसरा है कि पुनरीक्षण के बारे में जो प्रावधान है वह धारा पचास के अंतर्गत दिया गया है, यह भी सही है। और पुनरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है या पुनरीक्षण के लिए जो आवेदन है वो किसको किया जाता है, तो यह राजस्व मंडल को अर्थात रेवेन्यू बोर्ड को, कमिश्नर को, और कमिश्नर जो लैंड रिकॉर्ड होते हैं, अर्थात भू अभिलेख को, कलेक्टर को, जिला सर्वेक्षण अधिकारी को, तो इन सभी अधिकारियों के समक्ष जो है वह पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जा सकता है। और पुनर्विलोकन के बारे में जो प्रावधान है वह धारा इक्यावन के अंतर्गत किया गया है। और पुनर्विलोकन क्या होता है कि कोई अधिकारी है जिसने आदेश पारित किया है, जब उस अधिकारी के द्वारा अपने ही आदेश को फिर से अवलोकन किया जाता है तो उसको ही पुनर्विलोकन कहा जाता है। तो यह राजस्व मंडल के द्वारा किया जा सकता है और प्रत्येक राजस्व अधिकारी जिसने वह आदेश पारित किया है उसके द्वारा किया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये जो सभी विकल्प हैं वह सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट है, कौन सा राजस्व प्राधिकारी पुनर्विलोकन कर सकता है? तो जैसा हमने देखा कि पुनर्विलोकन के बारे में जो प्रावधान है वह धारा इक्यावन के अंतर्गत दिया गया है और इसके अंतर्गत जो मंडल है अर्थात जो रेवेन्यू बोर्ड है, राजस्व मंडल और प्रत्येक राजस्व अधिकारी, ये दोनों ही स्वप्रेरणा से या तो किसी पक्षकार के आवेदन पर अपने मामले को, अपने आदेश का जो है पुनर्विलोकन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, पुनरीक्षण के लिए कोई भी आवेदन ग्रहण नहीं किया जाएगा। तो पुनरीक्षण के बारे में प्रावधान जैसा कि हमने देखा कि वह जो है धारा 50 के अंतर्गत दिया गया है। और यहाँ पर प्रश्न क्या पूछ रहा है कि इसमें से पुनरीक्षण के लिए अगर कोई आवेदन दिया जाता है तो ऐसा जो आवेदन है वह कब ग्रहण नहीं किया जाएगा। तो 50 के अनुसार अगर कोई आवेदन है वह अपील के आदेश के विरुद्ध दिया जाता है तो वहाँ पर जो पुनरीक्षण का आवेदन है उसको ग्रहण नहीं किया जाएगा। दूसरा है कि धारा 210 के अधीन आयुक्त भू अभिलेख के किसी आदेश के विरुद्ध अगर वहाँ पर पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जाता है तो उसको भी स्वीकार नहीं किया जाएगा। और धारा 170 बी के तहत जो आयुक्त या आयुक्त भू अभिलेख के द्वारा कोई पुनरीक्षण में आदेश पारित किया जाता है तो उसके विरुद्ध भी जो है पुनरीक्षण नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इन सभी ही परिस्थितियों में पुनरीक्षण के लिए अगर कोई आवेदन दिया जाता है तो उस आवेदन को स्वीकार नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट है, आवेदन की तारीख से कितने दिन के भीतर आयुक्त या आयुक्त भू अभिलेख या कलेक्टर या जिला सर्वेक्षण अधिकारी को पुनरीक्षण दाखिल किया जा सकता है। तो इसका तात्पर्य है कि अगर कोई आदेश पारित किया गया है तो उस आदेश की पारित, आदेश के पारित किए जाने की स्थिति में कितने दिन के भीतर जो है पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जाएगा। और यहाँ पर अधिकारियों के नाम दिया गया है कि आयुक्त या आयुक्त भू अभिलेख या कलेक्टर या जिला सर्वेक्षण अधिकारी। तो अगर इन अधिकारियों के समक्ष जो है पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जाना है तो वहाँ पर ऐसा जो आवेदन है वह साठ दिन के भीतर किया जाना चाहिए। लेकिन इसी में यह भी बताया गया है कि अगर रेवेन्यू बोर्ड को, राजस्व मंडल को अगर कोई आवेदन किया जाता है पुनरीक्षण के लिए तो ऐसी स्थिति में आदेश की तारीख से नब्बे दिन के भीतर जो है वह आवेदन किया जा सकता है। तो यहाँ पर दो बातों को ध्यान में रखना है कि राजस्व मंडल को अगर आवेदन किया जाता है तो वहाँ पर नब्बे दिन के भीतर जो है पुनरीक्षण के लिए दाखिल किया जा सकता है। और इसके अलावा अगर किसी अधिकारी को पुनरीक्षण के लिए आवेदन दिया जाता है तो वह साठ दिन के अंदर दिया जा सकता है।
नेक्स्ट है, राजस्व बोर्ड को आदेश की तारीख से कितने दिन के भीतर पुनरीक्षण दाखिल किया जा सकता है? तो जैसा हमने देखा कि यह नब्बे दिन के भीतर राजस्व बोर्ड को और अन्य अधिकारियों को साठ दिन के भीतर। नेक्स्ट है, पुनरीक्षण के क्या आधार हैं? तो पुनरीक्षण के जो आधार होंगे, अर्थात किन आधारों पर जो है पुनरीक्षण दाखिल किया जाएगा, तो आदेश की वैधता की जांच के लिए, आदेश के औचित्य के लिए और कार्यवाहियों के अनियमितता के मामले में, अर्थात अगर वह अनियमित है तो उसकी नियमितता की जांच करने, उसका समाधान करने के प्रयोजनों से इन सभी आधारों पर जो है पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जा सकता है। नेक्स्ट है, पुनर्विलोकन के लिए आवेदन के संदर्भ में कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी या कौन से आधार होंगे। इसका तात्पर्य है कि किन आधारों पर जो है पुनर्विलोकन के लिए आवेदन किया जा सकता है। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा इक्यावन के खंड दो के अंतर्गत दिया गया है। धारा इक्यावन खंड दो के अंतर्गत दिया गया है और इसमें यह बताया गया है कि किसी भी आदेश का जो पुनर्विलोकन है वह सीपीसी में उपबंधित जो आधार हैं उन्हीं आधारों पर पुनर्विलोकन किया जाएगा, अन्यथा नहीं किया जाएगा। तो इसका तात्पर्य है कि सीपीसी में पुनर्विलोकन के जो आधार बताए गए हैं उन्हीं आधारों पर जो है पुनर्विलोकन के लिए आवेदन किया जा सकता है। नेक्स्ट है, पुनर्विलोकन के लिए समय सीमा कितनी है? तो यहाँ पर धारा इक्यावन का खंड एक का जो परंतुक है तो उसी के अंतर्गत यह बताया गया है कि जो पुनर्विलोकन दाखिल किए जाने की जो समय सीमा है वह नब्बे दिन होगा, अर्थात आदेश की तारीख से नब्बे दिन के भीतर जो है पुनर्विलोकन के लिए आवेदन किया जाएगा और इसके बाद जो है वह आवेदन नहीं किया जा सकेगा। कलेक्टर द्वारा राजस्व मामले में पारित आदेश के विरुद्ध जो पुनरीक्षण है वह किसको किया जा सकता है, अर्थात पुनरीक्षण के लिए आवेदन किसको किया जाएगा या कलेक्टर के आदेश का जो पुनरीक्षण है वह कौन कर सकता है। तो ऐसा जो पुनरीक्षण है वह धारा पचास के तहत राजस्व मंडल के द्वारा किया जा सकेगा और ऐसे आदेश की तारीख से राजस्व मंडल के समक्ष जो है उसे नब्बे दिन के भीतर पेश किया जाना आवश्यक है। नेक्स्ट है, पुनर्विलोकन नहीं किया जा सकेगा। तो किन आदेशों का जो पुनर्विलोकन है वह नहीं किया जा सकेगा? तो अगर धारा इक्यावन का खंड एक देखेंगे तो इसके अंतर्गत यह बताया गया है कि कौन से आदेश हैं जिनका पुनर्विलोकन नहीं किया जा सकेगा। तो ऐसा कोई आदेश है जिसकी अपील की गई है, अर्थात उसकी अपील की गई है और उसका निर्धारण नहीं किया गया है। दूसरा है कि जो किन्हीं पुनरीक्षण कार्यवाहियों का विषय है, अर्थात उस आदेश की जो है पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जाना चाहिए, तो ऐसी दोनों ही परिस्थितियों में उसका पुनर्विलोकन के लिए आवेदन नहीं किया जा सकता है। अब छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता की धारा इक्यावन के अनुसार राजस्व मंडल तथा प्रत्येक राजस्व अधिकारी या तो स्वप्रेरणा से या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर अपने द्वारा पारित निर्णय का पूर्वावलोकन, पुनर्विलोकन है, यह पूर्वावलोकन नहीं, पुनर्विलोकन कर सकेगा और ऐसा आदेश पारित कर सकेगा जैसा वह ठीक समझे। लेकिन पुनर्विलोकन के लिए कोई आवेदन तब तक स्वीकार नहीं किया जाएगा जब तक कि वह आदेश की तारीख से नब्बे दिन के भीतर न किया गया हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आदेश के निष्पादन को कौन रोक सकता है। तो आदेश के निष्पादन को किसके द्वारा रोका जा सकता है, तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा बावन के अंतर्गत किया गया है। और इसके अनुसार जो आदेश का किसी निष्पादन होना है तो उसको जो है राजस्व अधिकारी जिसने उस आदेश को पारित किया है वह रोक सकता है। अपील प्राधिकारी या पुनरीक्षण प्राधिकारी, इनमें से कोई भी जो है उस आदेश के निष्पादन को रोक सकता है। और एक आदेश है, अगर यहाँ पर पूछा जाता है कि उस आदेश को कितनी बार रोका जा सकता है, तो ये एक प्रश्न ये भी पूछा गया है कई बार। तो धारा बावन के खंड तीन के अंतर्गत यह बताया गया है कि किसी भी आदेश का जो निष्पादन है वह एक बार में तीन महीना के लिए ही रोका जा सकता है। नेक्स्ट है, परिसीमा अधिनियम लागू होता है। तो परिसीमा अधिनियम के जो प्रावधान है वह इस पर भी लागू होते हैं, भू राजस्व संहिता पर भी। तो भू राजस्व संहिता के किन मामलों में जो है यह लागू होंगे, तो यह अपील के मामले में, पुनर्विलोकन के मामले में और पुनरीक्षण, इन सभी मामलों में जो है परिसीमा के नियम लागू होते हैं। तो इसका तात्पर्य यह है कि, कि आदेश की कितनी तारीख के भी, दिनों के भीतर अपील किया जा सकता है या कितने दिनों के भीतर पुनर्विलोकन के लिए आवेदन किया जा सकता है या पुनरीक्षण के लिए आवेदन किया जा सकता है। तो इसका, इसे ही परिसीमा कहा जाता है, अर्थात एक निर्धारित सीमा है, उसके भीतर रहते हुए ही अपील दायर की जा सकती है, पुनर्विलोकन या पुनरीक्षण का आवेदन किया जा सकता है, उसके बाद नहीं। नेक्स्ट है, लंबित पुनरीक्षण का जो प्रावधान है वह किस धारा के अंतर्गत किया गया है। तो लंबित पुनरीक्षण का जो प्रावधान है वह धारा चौवन के अंतर्गत किया गया है। इसे पेंडिंग रिवीजन कहा जाता है और इसे जो है धारा चौवन को वर्ष 2013 में इसे प्रतिस्थापित कर दिया गया है पूरी तरह से। नेक्स्ट है, राज्य की समस्त भूमि, खान, खदान, खनिज, वन, बहता हुआ पानी, ये जो सभी हैं और इसके अलावा अन्य जो संपत्ति है जिस पे जो राज्य सरकार चाहे तो उस पर जो है यहाँ पर पूछ रहा है कि स्वामित्व किसका होगा। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा सत्तावन के अंतर्गत है। और राज्य की जो सभी भूमियां हैं, खान, खदान है, खनिज है, वन है, बहता हुआ जल है, नदी है, तो इन सब पर जो है राज्य शासन का जो है प्रभुत्व होता है, अर्थात राज्य शासन का स्वामित्व होता है। नेक्स्ट है, भू राजस्व हो सकता है। तो भू राजस्व जो है वह किस रूप में हो सकता है, तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा अट्ठावन के खंड दो के अंतर्गत दिया गया है। धारा अट्ठावन खंड दो के अंतर्गत दिया गया है कि भू राजस्व जो है वह किस रूप में हो सकता है। तो ऐसा जो भू राजस्व है वह प्रीमियम, लगान, पट्टा और प्रमुक्ति, प्रमुक्ति भाटक, इन सभी रूप में ही भू राजस्व हो सकता है।
नेक्स्ट है, धारा सत्तावन खंड एक के अधीन किसी अधिकार के संबंध में यदि राज्य शासन और व्यक्ति के बीच विवाद पैदा होता है तो उसका जो निराकरण है वह किसके द्वारा किया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह जो है धारा सत्तावन के खंड दो के अंतर्गत दिया गया है। तो इसमें यह बताया गया है कि जहां राज्य तथा किसी व्यक्ति के बीच किसी अधिकार के संबंध में कोई विवाद पैदा होता है तो उसका जो विनिश्चय है तो वह कलेक्टर के द्वारा किया जाएगा। तो इस प्रकार से जो बी वाला विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट है, भू राजस्व से मुक्त होंगे ऐसे अलाभप्रद खाते। तो कौन से अलाभप्रद खाते हैं जो भू राजस्व से मुक्त होंगे, अर्थात उनसे जो है भू राजस्व की वसूली नहीं की जाएगी। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है धारा अट्ठावन ए के अंतर्गत दिया गया है। तो ऐसे खाते जो कि अलाभप्रद हैं, अर्थात उससे कोई लाभ प्राप्त नहीं होता है और उनका जो क्षेत्रफल है वह पाँच एकड़ या इससे कम है, तो उससे जो है कोई भी भू राजस्व की वसूली नहीं की जाएगी। अर्थात पाँच एकड़ या इससे कम कोई ऐसी भूमि है जो न कोई न कि जो है कृषि के लिए न ही बागवानी आदि के लिए उसका यूज किया जा रहा है, तो और उसका जो क्षेत्रफल है पाँच एकड़ है, इससे कम है, तो उससे कोई भी भू राजस्व की वसूली नहीं की जाएगी। नेक्स्ट है, यदि किसी एक खाते में कई व्यक्ति संयुक्त रूप से शामिल हैं तो भू राजस्व जो है वह किस प्रकार से वसूला जाएगा, अर्थात वहां पर भू राजस्व जो है किस प्रकार से देय होगा। तो ऐसी स्थिति में जो प्रत्येक व्यक्ति है वह अपने हिस्से का अलग से जो है भू राजस्व को प्रदान करेगा या उसका दायित्व अधीन होगा। इसके संदर्भ में भी जो प्रावधान है वह धारा अट्ठावन ए के अंतर्गत ही दिया गया है। नेक्स्ट है, भू राजस्व का निर्धारण भूमि के संबंध में किस प्रकार से किया जाता है? तो भू राजस्व का निर्धारण जो है भूमि के संबंध में उसके उद्देश्य को देखकर किया जाता है, अर्थात वह किस उद्देश्य से या किस पर्पस से वह जो भूमि है वह यूज की जा रही है, तो उसी अनुसार जो है वहाँ पर भू राजस्व का जो है निर्धारण किया जाता है या उसमें फेरफार किया जाता है। और इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा उनसठ के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, भू राजस्व में जो परिवर्तन है, भू राजस्व में परिवर्तन, तो यह परिवर्तन जो है किस प्रकार से किया जा सकता है? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वो धारा उनसठ के खंड दो के अंतर्गत किया गया है। तो ऐसा जो परिवर्तन है वह भूमि उद्देश्य में अगर कोई परिवर्तन होता है तो उसी के साथ बदल जाता है। तो इसका तात्पर्य है कि जिस उद्देश्य से कोई भूमि का यूज हो रहा है और उसी उद्देश्य के अनुसार उसका भू राजस्व का निर्धारण होता है, लेकिन बाद में अगर उस उद्देश्य में परिवर्तन हो जाता है, अर्थात कोई भूमि खेती के लिए यूज होती थी तो खेती के हिसाब से जो है भू राजस्व दिया जाता था, लेकिन अगर उसको कमर्शियल पर्पज से यूज होने लगता है तो वहां पर उस राजस्व का निर्धारण जो है बदल जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा और वह कमर्शियल पर्पज से यूज होने वाले यूज के अनुसार उसका निर्धारण फिर से किया जाएगा।
नेक्स्ट है, धारा उनसठ के तहत भू राजस्व में परिवर्तन कौन कर सकता है? तो धारा उनसठ के तहत कोई भू राजस्व है तो उसके अंतर्गत जो परिवर्तन करने वाला प्राधिकारी होगा वह कोई सक्षम प्राधिकारी होगा, वही जो है भू राजस्व में परिवर्तन कर सकेगा। नेक्स्ट है, जिस भूमि पर भू राजस्व का निर्धारण नहीं हुआ है उसका जो भू राजस्व का निर्धारण है वह किसके द्वारा किया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह जो है धारा साठ के अंतर्गत दिया गया है और इसमें यह बताया गया है कि भू राजस्व का जो निर्धारण है वह कलेक्टर के द्वारा किया जाएगा। तो बी वाला विकल्प इसका सही है। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण की परिभाषा यह किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो भू सर्वेक्षण की परिभाषा धारा छाछठ के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण में निम्न संक्रियाएं आती हैं। तो अर्थात भू सर्वेक्षण के अंतर्गत कौन कौन सी बातें आती हैं? तो भू सर्वेक्षण को जो है 2022 में इसे प्रतिस्थापित किया गया है। इसके पहले जो भू सर्वेक्षण है उसका नाम कुछ और था, उसका नाम जो है राजस्व सर्वेक्षण था। अब राजस्व सर्वेक्षण को जो नाम है वह बदल दिया गया है और इसे भू सर्वेक्षण जो है इसका नाम दिया गया है। तो अब यहाँ पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, तो भू सर्वेक्षण के अंतर्गत कौन कौन से कार्य आते हैं या कौन कौन सी संक्रियाएं आती हैं? तो भू सर्वेक्षण के अंतर्गत खेती का नक्शा तैयार करना, अधिकार अभिलेख तैयार करना, भूमि को सर्वेक्षण संख्यांकों में विभाजित करना, इसके अलावा कोई अन्य अभिलेख तैयार करना और जो है कोई भूमि का संख्या के रूप में सर्वेक्षण करना या उनका संख्यांक विरचित करना, ये सारे जो कार्य हैं वह भू सर्वेक्षण के अंतर्गत आते हैं। अब यह एक प्रश्न यह पूछा जा सकता है कि भू सर्वेक्षण का वर्ष 2022 से क्या पहले क्या नाम था? तो इसका नाम जो है वह राजस्व सर्वेक्षण था, राजस्व सर्वेक्षण। और बदला कब गया है? तो 2022 में। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण की अधिसूचना जारी की जाती है तो यह किस धारा के तहत जारी की जाती है? तो यह ऐसी अधिसूचना जो है धारा सड़सठ के तहत जारी की जाती है। और यह पूछा जाता है कि भू, जो भू सर्वेक्षण की अधिसूचना है वो किसके द्वारा जारी की जाती है? तो जिला सर्वेक्षण अधिकारी, जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा जो है वह भू सर्वेक्षण की अधिसूचना जारी की जाती है। नेक्स्ट है, किन परिस्थितियों में जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा भू सर्वेक्षण किया जा सकता है? तो वह कौन सी परिस्थितियां हैं जिनके अंतर्गत जो है जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा भू सर्वेक्षण जारी किया जाता है। तो यह जो परिस्थितियां हैं वह खंड तीन के अंतर्गत बताई गई हैं, धारा सड़सठ के खंड तीन के अंतर्गत। और इसमें यह बताया गया है कि ऐसी जो भू सर्वेक्षण होगा वह राज्य शासन के निर्देश पर होगा। अगर पिछला जो सर्वेक्षण है वह तीस वर्ष पहले किया गया था और तीस वर्ष पूरा हो गया है तो उसका फिर से सर्वेक्षण किया जा सकता है। और जो संदर्भ नक्शा है वह जीर्ण शीर्ण हो गया है या अनु अनुपलब्ध हो गया है या गायब हो गया है या अन्य परिस्थितियां जो कि जिला सर्वेक्षण अधिकारी उचित समझे, तो ऐसी स्थिति में वहां पर जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा जो है भू सर्वेक्षण किया जा सकेगा। नेक्स्ट है, जिला सर्वेक्षण अधिकारी ग्राम के निवासियों के निवास के लिए आबादी भूमि अवधारित करता है। तो ऐसी जो भूमि है वह किस धारा के तहत अवधारित की जाती है? तो यह जो भूमि है वह धारा बहत्तर के तहत अवधारित की जाती है। तो धारा बहत्तर में जो है यहाँ पर फिर से यही एक दूसरा प्रश्न भी उठ सकता है कि ग्राम की आबादी भूमि का अवधारण जो है वह धारा बहत्तर के तहत किसके द्वारा किया जा सकता है? तो जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट है, धारा तिहत्तर के अंतर्गत गांव में विभाजित या संयोजित करने की जो शक्ति है वह किसको है? तो गांव का जो विभाजन है या कई गांवों को मिलाकर एक गांव के रूप में गठित किया जा सकता है या दो या अधिक गांवों को गठित करने का या उनकी सीमाओं में परिवर्तन, वह जिला जो है सर्वेक्षण अधिकारी को ऐसी शक्ति प्राप्त है। और किस धारा के तहत? तो धारा तिहत्तर के तहत ऐसी शक्ति प्राप्त है उन्हें। नेक्स्ट है, संहिता की किस धारा में बंदोबस्त की परिभाषा दी गई है? तो बंदोबस्त की जो परिभाषा है वह धारा पचहत्तर के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट है, भू राजस्व का निर्धारण कौन करता है? तो भू राजस्व का जो निर्धारण है वह धारा सतहत्तर के तहत जो है जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा किया जा सकता है। तो जिला सर्वेक्षण अधिकारी और किस धारा के तहत? तो धारा सतहत्तर के तहत ऐसा जो निर्धारण है वह किया जा सकता है। नेक्स्ट है, किस धारा में कहा गया है कि समस्त भूमियां निर्धारण के दायित्वाधीन होंगी? तो ऐसा जो कथन है वह धारा अस्सी के अंतर्गत किया गया है। और इसी में यह बताया गया है कि जो सभी सभी भूमियां हैं वह निर्धारण के दायित्वाधीन होंगी और इसका निर्धारण जो है वह जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट है, किस धारा में भू राजस्व निर्धारण की अवधि दी गई है? तो भू राजस्व निर्धारण की जो अवधि है वह धारा पचासी के अंतर्गत दी गई है। और ऐसी जो अवधि होगी वह कितनी होगी? तो ऐसी जो अवधि है वह तीस वर्ष होगी। अर्थात जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा जो उसका निर्धारण किया जाएगा और वह तीस वर्ष होगा, अर्थात तीस वर्ष के लिए उसका निर्धारण किया जाएगा और तीस वर्ष के बाद जो है फिर से भू राजस्व का निर्धारण किया जाएगा। ऐसा जो प्रावधान है धारा पचासी के अंतर्गत दिया गया है। और खंड दो के अंतर्गत पचासी में यह भी बताया गया है कि विशेष परिस्थितियों में इसका जो है जो सर्वेक्षण है वह 30 साल से पहले भी किया जा सकता है, लेकिन 15 साल से पहले नहीं किया जा सकता। तो 30 साल से पहले किया जा सकता है, लेकिन 15 वर्ष से पूर्व उसका जो है फिर से निर्धारण नहीं किया जा सकता। ऐसा भी जो प्रावधान है वो धारा पचासी के अंतर्गत ही किया गया है। नेक्स्ट है, विशेष परिस्थितियों में भू राजस्व निर्धारण करने की अनुमति कौन दे सकता है? तो विशेष परिस्थितियों में भू राजस्व का जो निर्धारण है उसकी अनुमति दे सकता है राज्य सरकार, तो लेकिन विशेष परिस्थितियों में कितने वर्ष से पहले नहीं दिया जा सकता ऐसा अनुमति, तो वह पंद्रह वर्ष से पहले जो है उसका निर्धारण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, निर्धारण की अवधि समाप्त हो जाने के पश्चात भू राजस्व को पुनरीक्षित करने की अधिकारिता किसे प्राप्त है? तो निर्धारण की अवधि समाप्त हो जाने के बाद भू राजस्व को फिर से उसका पुनरीक्षण किया जा सकता है और ऐसी अधिकारिता जो है वह उपखंड अधिकारी को होती है। और इसके बारे में जो प्रावधान है वह जो है धारा पचासी के खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण बंद हो जाने के पश्चात किसी सर्वेक्षण संख्यांक या खाते के क्षेत्रफल या निर्धारण में किसी गलती को कौन ठीक कर सकेगा? तो अगर भू सर्वेक्षण बंद हो जाता है और उसके बाद जो है कोई गलती पता की चलती है कि खाते के क्षेत्रफल का निर्धारण गलत किया गया है या उसको ठीक किया जाना आवश्यक है, तो ऐसी स्थिति में उसको ठीक करने की जो शक्ति है वह उपखंड अधिकारी को होती है और यह जो शक्ति है उसे धारा नवासी के तहत प्राप्त होती है, धारा 89 के तहत। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण समाप्त हो जाने के पश्चात जिला सर्वेक्षण अधिकारी की शक्तियां किसे प्राप्त होती हैं? तो इसके संदर्भ में जो धारा नब्बे है और धारा इक्यानवे है, इन दोनों ही धाराओं को देखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर भू सर्वेक्षण समाप्त हो जाने के बाद जो है वहाँ पर जिला सर्वेक्षण अधिकारी की जो शक्तियां हैं वह किसे प्राप्त होंगी? तो <clears throat> ऐसी जो शक्ति है वह जिला कलेक्टर को प्राप्त होती है। तो जिला कलेक्टर को जो प्राप्त होगी उसके लिए जो है कुछ धाराएं बताई गई हैं कि धारा अड़सठ, धारा बहत्तर, धारा तिहत्तर और धारा सतहत्तर। तो इन धाराओं के अधीन ही जो है शक्तियों का प्रयोग जो है वह कर सकेगा। अर्थात इन धाराओं के तहत जो शक्तियों का प्रयोग किया जाता है जिला सर्वेक्षण अधिकारी के तहत के द्वारा, तो ऐसी शक्तियां जो है वह कलेक्टर को प्राप्त होंगी। लेकिन इक्यानवे के अंतर्गत अगर पूछा जाता है कि धारा उनहत्तर और सत्तर, ये दो धाराएं हैं, उनहत्तर और सत्तर के तहत जो है वहां पर जिला सर्वेक्षण अधिकारी की शक्ति किसे प्राप्त होगी, तो इक्यानवे में यह बताया गया है कि ऐसी जो शक्ति होगी वह तहसीलदार को प्राप्त होगी। तो ये इस बात को ध्यान में रखना है कि उनहत्तर और सत्तर के तहत जो शक्ति होगी वह तहसीलदार को प्राप्त होती है और अड़सठ, बहत्तर, तिहत्तर और सतहत्तर के अधीन कोई शक्ति जो है जिला सर्वेक्षण अधिकारी की, तो वह कलेक्टर को प्राप्त होती है।
नेक्स्ट है, किस धारा के अंतर्गत राज्य सरकार भू सर्वेक्षण या भू राजस्व निर्धारण के संचालन का विनियमन करने के लिए नियम बना सकेगी? तो ऐसा जो नियम बनाने की शक्ति है वह राज्य सरकार को है और धारा इक्यावन इक्यानवे क के अधीन ऐसी शक्ति उनको प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, नगरीय क्षेत्रों में भूमि का निर्धारण तथा पुनर्निर्धारण के साथ नेक्स्ट है, नगरीय क्षेत्रों में भूमि का निर्धारण तथा पुनर्निर्धारण के संदर्भ में उन भूमियों पर लागू होता है। तो निर्धारण और उपनिर्धारण के जो उपबंध हैं वह किन भूमियों पर लागू होते हैं, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा बानवे के अंतर्गत दिया गया है। तो ऐसे जो उपबंध हैं वह भूमि स्वामी के द्वारा पारित हो वहां पर लागू होंगे। नवीनीकरण का अधिकार प्रदान करने वाले के अधीन पट, ये पट्टा है, पट्टे के अधीन सरकारी पट्टे द्वारा द्वारा धारित हो, सेवा भूमि के धारक के द्वारा अगर उसको धारित किया जाता है और ऐसी जो धारणा है अर्थात जो ऐसा आधिपत्य है, चाहे वह कृषि प्रयोजनों के लिए हो या कृषि से भिन्न प्रयोजनों के लिए हो, तो अगर ऐसा जो भूमियां हैं वह इन व्यक्तियों के द्वारा धारित की जाती हैं तो वहां पर उस भूमि का जो निर्धारण है या उसका पुनर्निर्धारण है वह धारा बानवे के तहत किया जा सकेगा। नेक्स्ट है, किस धारा के अंतर्गत पुनरीक्षण के समय उचित निर्धारण, पुनरीक्षण के समय उचित निर्धारण जो है वह किया जाता है? तो ऐसा जो उचित निर्धारण है वह धारा सौ के तहत किया जाता है। तो इसी के साथ साथ जो है धारा 102 को भी देखना आवश्यक है। इसमें यह बताया गया है कि जब धारा 100 के अधीन जो है कोई उचित निर्धारण किया जाता है तो उसे जो है वह भू राजस्व समझा जाएगा या उसे लगान समझा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारा 100 के अधीन नियत किया गया निर्धारण कितनी अवधि के लिए प्रवृत्त रहेगा? तो धारा 100 के तहत अगर कोई निर्धारित किया जाता है या भू राजस्व या लगान का निर्धारण किया जाता है तो वह जो है 30 वर्ष की कालावधि तक जो है वह प्रवर्तन में रहता है या ऐसी अवधि तक रहता है जो कि जो है पुनर्निर्धारण किए जाने के पहले न बीत जाए। तो इसमें इस प्रकार से ए और बी ये दोनों सही हैं और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा 101 के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन कलेक्टर के द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है? तो इसमें से कलेक्टर के द्वारा कौन नियुक्त नहीं किया जाता, तो हम देखेंगे कि पटवारी की नियुक्ति यह जो है धारा 104 के तहत की जाती है कलेक्टर के द्वारा। राजस्व निरीक्षक की नियुक्ति 105 के तहत की जाती है, यह भी कलेक्टर के द्वारा नियुक्त होते हैं। और मापक की नियुक्ति जो है वह 106 के तहत की जाती है और ये सारी जो नियुक्तियां हैं यह कलेक्टर के द्वारा की जाती हैं, लेकिन लेखपाल की नियुक्ति जो है कलेक्टर के द्वारा नहीं की जाती है।
नेक्स्ट है, भूमि का नक्शा कौन तैयार करता है? तो भूमि का नक्शा जो है तैयार किए जाने के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 107 के अंतर्गत दिया गया है और ऐसा जो नक्शा है वह कलेक्टर के द्वारा तैयार किया जाता है। तो धारा 107 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि कलेक्टर के द्वारा या उसके निर्देश से जो है इस प्रकार का जो नक्शा है वह तैयार कराया जाता है। नेक्स्ट है, भू सर्वेक्षण भूमि का नक्शा कौन तैयार करता है? तो भू सर्वेक्षण भूमि का जो नक्शा है वह जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा तैयार किया जाता है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 107 के खंड 5 के अंतर्गत दिया गया है। तो यहाँ पर दो बातें हैं कि भू सर्वेक्षण का जो नक्शा है वह किसके द्वारा तैयार किया जाएगा और भूमि का नक्शा किसके द्वारा तैयार किया जाएगा। तो जब भू सर्वेक्षण की बात आती है तो वहाँ पर सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा तैयार किया जाएगा, लेकिन जब भूमि का नक्शा की बात आती है तो भूमि का जो नक्शा है वह कलेक्टर के द्वारा या उसके निर्देश में तैयार कराना कराया जाता है। तो इसलिए जो है इन दोनों ही बातों को ध्यान में रखना है, कंफ्यूजन इसमें नहीं होना है। भू सर्वेक्षण का जो नक्शा है सर्वेक्षण अधिकारी और कलेक्टर जो है वह भूमि का नक्शा तैयार करता है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस सीरीज का यह दूसरा वीडियो कंप्लीट हुआ और इसके माध्यम से हमने कुल 100 प्रश्नों को सॉल्व किया है और आगे के जो वीडियो हैं इस पे हम जरूर प्रोवाइड कराएंगे, ताकि हम कोशिश करेंगे कि छत्तीसगढ़ की जो भू राजस्व संहिता है, चूंकि यहाँ से कई बार 5 से 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ के PCSJ की परीक्षा में, तो इससे जो है हम पूरा क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा देंगे। आप इसे एक दो बार अगर देख लेंगे तो यह निश्चित रूप से आपकी बहुत सारी कंफ्यूजन को क्लियर कर देगा और आपकी जो परीक्षा में एक्यूरेसी है उसमें काफ़ी जो है सुधार होगा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप चैनल पर बने रहिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।